नमस्कार साथियों, आज हम बताएंगे कि हनुमान जयंती पर पूजा करने से मिलती है पापों से मुक्ति और होती है मनोकामनाएं पूरी, जाने इसकी विधि। हिंदू कैलेंडर के अनुसार चैत्र मास से नए साल की शुरुआत होती है और चैत्र पूर्णिमा को हिंदू नववर्ष के प्रारंभ के पश्चात पहली पूर्णिमा माना जाता है। इस दिन पवन पुत्र हनुमान का जन्म हुआ था, इसलिए लोग इस दिन को हनुमान जयंती के रूप में मनाते हैं। हिंदू मान्यताओं के अनुसार यह दिन बहुत खास होता है। इस दिन व्रत रखकर पूजा पाठ करने से पापों से मुक्ति मिलती है और भक्तों की सभी इच्छाएं पूरी होती है। ज्योतिषाचार्य सुनील पाठक बताते हैं कि पूर्णिमा का महत्व यह है कि यह पुण्यकाल व्रत है और पूर्णिमा करने से पापों से मुक्ति मिलती है। इस व्रत चैत्र पूर्णिमा 6 अप्रैल 2023 को है। इस दिन भगवान सत्यनारायण और लक्ष्मी नारायण की पूजा होती है। साथ ही ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः और ओम नमो नारायण नमः मंत्रों का जाप किया जाता है। इसे करने से समस्त पाप से मुक्ति और शांति मिलती है। इस चैत्र पूर्णिमा में व्रत रखने का विधि विधान यह है कि इस चैत्र पूर्णिमा में व्रत रखने का विधि विधान यह है कि इस दिन ब्रह्मा मुहूर्त में उठना चाहिए। उठने के बाद स्नान ध्यान कर के व्रत कर भगवान सत्यनारायण की पूजा करें। कदली फल, दूध, घी और गेहूं का चूर्ण आदि को प्रसाद सामग्री के रूप में एकत्रित कर सभी भाई बंधुओं के साथ मिलकर विधि विधान से भगवान सत्यनारायण की पूजा करें। पूजा के बाद प्रसाद वितरण करें और रात्रि में भगवान का भजन करें। पंडित सुनील पाठक बताते हैं कि चैत्र पूर्णिमा के दिन हनुमान जी का जन्म हुआ था, इसलिए इस दिन को हनुमान जी के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए भक्त सात्विक भाव और श्रद्धा भक्ति से भगवान राम, माता सीता का गुणगान करते हैं। हनुमान जी स्वतः प्रसन्न हो जाते हैं।